JK News Today में आप सबका स्वागत है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि mobile, laptop, refrigerator, washing machine हमारी डेली लाइफ में बहुत ही अहम हिस्सा रखती हैं। हम इसके बिना हमारी ज़िंदगी अधूरी है। तो हम इसको यूज़ तो कर लेते हैं, बाद में जब हम इसकी लाइफ ख़त्म हो जाती है तो हम चीज़ों को ऐसे ही फेंक देते हैं, जहाँ खुले में बर्न कर देते हैं। तो इसको हमें रिसाइकल बिन करना चाहिए, ना कि हमें इसे ऐसे खुले में फेंकना चाहिए। तो इसी पे एक ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही है जिसका नाम है करो संभव। तो आइए उनके एक मैनेजर से बात करते हैं जिनका नाम सूरज जी है, उनसे बात करते हैं और जानते हैं उनकी ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से इस पे वर्क कर रही है और कैसे वर्क कर रही है।
जैसे हमारी आपने कहा कि E waste, E waste की फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट। तो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जो हमारी संस्था है, जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है करो संभव, जिसके लिए मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो एक्चुअली हम इसको यहाँ पे कलेक्ट कर रहे हैं एज ए कलेक्शन सेंटर, जो हमारा जो सेंटर है यहाँ पे। तो हम ये बिहाफ अपने जो प्रोड्यूसर्स हैं, जो बड़े बड़े आपके इसमें इसमें दिखाई दिया दे रहा है आपके बोर्ड में, तो वो बड़े बड़े ब्रांड्स जो हमारे, हम we are working as a P R O, producer responsibility organisation, जिनके बिहाफ पे हम यहाँ पे कचरा इकट्ठा कर रहे हैं पैन इंडिया। हमारे सेंटर्स पैन इंडिया हैं, वैसे ही Jammu में है। तो हम डिफरेंट हमारे सोर्सेज है जहाँ से हमारे पास कचरा आ रहा है। जैसे हमारे पास कबाड़ी वाला जिनको एग्रीगेटर्स कहते हैं, रिपेयर शॉप है, और हमारे पास बल्क कंज्यूमर जिसमें बड़े बड़े organisation, Reserve Bank of India हो गया, केंद्रीय विद्यालय स्कूल्स हो गए। तो स्कूल्स को हमने इसमें चैनलाइज करके उनको अपने साथ एंगेज किया, एनरोल किया कि आप अपना कचरा जो आप अभी लोकल वेंडर्स को दे रहे हैं, जैसे अभी तो 2016 जो रूल आया ई वेस्ट, उसमें क्या होता था कि आपने अपना जो कचरा है, इलेक्ट्रॉनिक कचरा, किसी ऑथराइज चैनल से ही डिस्पोज ऑफ करना, डिस्कार्ड करना। जो चैनल के आपके वो रिसाइकलर हो सकता है, डिसमेंटलर हो सकता है, या वो पीआरओ हो सकता है, जिसके थ्रू आप अपना इस कचरे को रिसाइकल कर सकते हैं या डिसमेंटल कर सकते हैं। मैं आपके माध्यम से लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि अपना जो आपके घर पे कचरा है, जो आपके सबसे बड़ा जो चैनल होता है, वो एक चैनल है हाउस होल्ड, जो हमारे घर पे कचरा निकलता है। ई वेस्ट में जैसे आप घर पे रेफ्रिजरेटर्स यूज़ कर रहे हैं या टीवी यूज़ कर रहे हैं, तो वो अपने लोकली अपने कबाड़ी वाला जो घर घर आता है उसको दे देते हैं। But this is not a right way to dispose of your waste. तो आप इसको क्या करें, मैं आपके माध्यम से ये बताना चाहता हूँ, तो आप उसको चैनलाइज करके रखें अपने घर पे। You can call us कि आप अपना वेस्ट हमें दीजिए, या आप किसी और माध्यम से जो ऑथराइज वेंडर है जो उसको रिसाइकल करते हैं, डिसमेंटल, जो चैनलाइज करके दोबारा से सर्कुलर इकोनॉमी में ये डिजोल्व हो जाए। मेन फंडा हमारा क्या रहता है, जो सर्कुलर, मैंने वर्ड यूज़ किया सर्कुलर इकोनॉमी। इकोनॉमी का मतलब है कि फॉर एग्जांपल एक ब्रांड है, मैं आपको बता दूं, वोल्टास, वोल्टास ये ब्रांड है या एप्पल ब्रांड है। एप्पल का एक फ़ोन आता है, एप्पल का फ़ोन मार्केट में आया, वो एप्पल ने बनाया।
उसकी लाइफ ख़त्म हो गई, आपने उसको दोबारा से कबाड़ी वाले को दिया। But this is not a right way कि आप उसको कबाड़ी वाले को, आप उसको वापस अपने एप्पल सेंटर में जाके दीजिए। जैसे हमारा एप्पल का हम ब्रांड यूज़ कर रहे हैं, एप्पल का ही सेंटर है, आप यहाँ पे आके दीजिए तो उसको वो सर्कुलर इकानमी में वापस आ गया। एप्पल ने अपना फ़ोन बेचा, आपने यूज़ किया, आपके लिए आपके लिए वो ऑब्सलीट हो गया, लाइफ ख़त्म हो गई आपके लिए, तो आपने जाके उसको वापस अपने उनके सेंटर में जाके दे दिया कि आप ये रख लीजिए। अब वो दोबारा से एप्पल के पास जाएगा, एप्पल उसको क्रश करेगा, दोबारा से मार्केट में एक न्यू फ़ोन आएगा। एक्चुअली जो पीआरओ हैं, प्रोड्यूसर रिस्पॉन्स, हम ऑथराइज हैं स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के, के साथ साथ सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से। सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने हमें ऑथराइज़ किया है कि आप ये ये मटेरियल जो ई वेस्ट में बिलोंग करता है तो आप ये इसको पैन इंडिया आप उठा सकते हैं, ठीक है। वैसे हमारे 45 सिटीज़ में पैन इंडिया सेंटर्स हैं। और आपने पूछा कि जम्मू एंड कश्मीर में आपके सेंटर्स कहाँ हैं, ये एक सेंटर हमारा यहाँ पर है। तो जम्मू एंड कश्मीर से बाकी जगह से भी, बाकी डिस्ट्रिक्ट से भी हमारे पास मेटल यहाँ पे आता है। सांबा से हमारे पास डिस्ट्रिक्ट से आता है, कठुआ से आता है, रजौरी से आता है। अभी मैंने कुछ टाइम पहले के, केंद्रीय विद्यालय स्कूल किश्तवाड़ से मटेरियल आया है, उधमपुर से मटेरियल। ओकेजनली हमारे पास मेटल जो मेन मेन फोकसेबल हमारे लिए जो ईजी हमारे पास जो जहाँ से हम कचरा इकट्ठा कर सकते थे वो हमारे पास ईजिली यहाँ पे मेटल आ जाता है। तो इसके बाद जो मेटल हम यहाँ पे हमारा जो फुल लोड ट्रक हमारा बन जाता है तो हमारे प्लांट में जाता है, डिफरेंट प्लांट्स हमारे जो रिसाइकलर्स हैं हमारे, तो वहाँ पे जाके हमारा मटेरियल रिसाइकल होता है। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट आपको मालूम होगा जो एक इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट रहता है वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्या कहते हैं इसको एलिमेंट से बनता है, जिसमें मर्करी भी यूज़ होता है, कैडमियम यूज़ होता है, बहुत सी मतलब जो भी हज़ार्डस, जैसे अगर वो मटेरियल ओपन एयर में बर्न हो जाए या ओपन एयर में आपको छोड़ दो तो डायरेक्ट सनलाइट के कॉन्टैक्ट में आता है तो वो बहुत खतरनाक फ्यूम्स जनरेट करता है, ठीक है। अब आप उसको कहते हैं कि भैया मेरे पास तो वेस्ट पड़ा, फॉर एग्जांपल आपके पास कोई वायर्स पड़ी हैं, आपके पास किसी काम की नहीं है, तो आपने जाके उसको लोकल कबाड़ी वाले को भेज दिया। कबाड़ी वाला उसके लालच में आके उसमें से कॉपर एक्सट्रैक्ट करना चाहेगा, उसमें रबर लगा होता है, उसको वो ओपन बर्न एयर में बंद कर देगा, ओपन एयर में जो उससे फ्यूम जनरेट होंगे, जो स्मॉग होगा, जो आजकल आप देख रहे हैं कि डे टू डे हमारे को थोड़ी इरिटेशन आइज में हो रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, जो ये मेन रीज़न है कि जो प्लास्टिक वेस्ट साथ साथ जो ई वेस्ट है ये काफ़ी हज़ार्डस है, क्योंकि एलिमेंट्स काफ़ी हम खा रहे हैं डे टू डे लाइफ में।
तो इतने पोल्यूशन हो रहा है, काम कर रहे हैं।
जैसे हम हम अवेयरनेस कैंपेन चला रहे हैं अभी अभी हमारी अक्टूबर से स्टार्ट हुई अवेयरनेस कैंपेन में जो हमारी जो व्हीकल है, अवेयरनेस व्हीकल है, वो डोर टू डोर स्टेप पे जा रही है, एग्रीगेटर्स के भी और वो हाउस होल्ड में भी जा रही है, रजिस्टर्ड कॉलोनीज़ में, कि लोगों को एक अवेयरनेस हो कि आपको अपना कचरा चैनलाइज करके ही देना है किसी को।
यहाँ तक हम
उनको अवेयरनेस करने में हम पैम्पलेट्स डाल रहे हैं अखबारों में, लोकल न्यूज़पेपर्स में दे रहे हैं कि आपको अपना जो ई वेस्ट है वो थ्रू करो संभव के थ्रू ही आप इसको रिसाइकल वो करें, रिसाइकल करें, चैनलाइज करें। तो लोगों को मैं ये भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप यहाँ पे हमारे सेंटर में आइए, ये हमारा टोल फ्री नंबर है, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है मेरा, तो इसमें आके यहाँ पे आइए और यहाँ पे आके अपना ड्रॉप इन करिए जो भी आपके यहाँ वेस्ट है। मानो आपके पास आप वो पे भी हो सकता है, हम आपको उसके लिए पे भी करेंगे, आप वॉलंटरी आके यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट भी हमें दे सकते हैं। उसमें आपका मोबाइल फ़ोन है या आपके घर पे कोई चार्जर आ गए, आपका पूरा रिकॉर्ड मेंटेन होगा। लास्ट में अगर आप अच्छी क्वांटिटी में हमें मेटल देते हैं तो हम आपको एक वाउचर भी दे सकते हैं, बट आप यहाँ पे आके ड्रॉप इन करिए, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ।
ऊपर वाले ने इंसान को बनाया, हम रिश्ते बनाएंगे एक दूसरे से। गोल्डी मसाले, जहां भी जाए रिश्ते बनाए।
One, one, one. बोल में तो था, कहाँ गया? इतना टेस्टी लगा। गोल्डी 1-1 नूडल्स, इतना टेस्टी कि 1 मिनट में पूरा बोल सफाचट।
तो अभी हमने बात करी सूरज कपूर जी से, जो कि करो संभव ऑर्गेनाइजेशन से थे, और इनका यही कहना है कि यहाँ पे इनका सेंटर है प्रीत नगर सीआरपीएफ कैंप के पास, जहाँ पे इनका ऑफिस है करो संभव का। यहाँ पे आप अपना ई इलेक्ट्रॉनिक्स वेस्ट जो है वो आके सबमिट करवा सकते हैं, और ये आपसे फ्री नहीं लेंगे, उसकी उसका आपको एक अमाउंट भी देंगे और उसका आपको फ़ायदा भी है। फ़ायदा ये है, जैसे उन्होंने बताया कि डेली लाइफ में हम इलेक्ट्रॉनिक्स मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, उसको ऐसे खुले में बर्न करने से हमारे हमें बीमारियां लग सकती हैं। तो यहाँ पे इनको दीजिए, ये रिसाइकल होगा और वापस आपके यूज़ में आएगा। कैमरामैन बजिंदर खजूरिया के साथ मैं राहुल जम्वाल, JK News Today, Jammu.